हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। आज हम लोग जो सीबीएसई ने अभी रिसेंटली प्रैक्टिस पेपर लॉन्च किया ना, जिसको देख के आपको पूरे यूट्यूब पे दिख गया होगा कि बहुत हार्ड है और बहुत हार्ड है, ठीक है, कुछ क्वेश्चन बहुत अच्छे भी हैं। तो मैंने इसका सेक्शन ए अभी रिसेंट वीडियो में आपको मिल जाएगा, ठीक है, वो देख लेना। आज हम लोग करने वाले सेक्शन बी, और आपको पता होना चाहिए सेक्शन बी में फाइव क्वेश्चंस रहते हैं, जिसमें हर क्वेश्चन जो है वो टू मार्क्स का रहता है, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करें। अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन नंबर जैसे ट्वेंटी वन की अगर मैं बात करूं तो क्या लिखा है, check whether the statement below is true और फॉल्स, मतलब हमें ट्रू फॉल्स बताना है और इसकी कंडीशन क्या है, square root of every composite number is rational. इनका कहना मतलब ये है कि जो कंपोजिट नंबर है उसका स्क्वायर रूट अगर करा जाए तो वो एक रैशनल नंबर आता है। देखो फोर एक कंपोजिट नंबर है और फोर का अगर स्क्वायर रूट किया जाए टू आता है और टू रैशनल नंबर है, तो ये बात करेक्ट है। लेकिन अगर यहीं पे मैं रूट सिक्स ले लूं, रूट फिफ्टीन ले लूं, तो ये भी कंपोजिट नंबर्स हैं, लेकिन इनका स्क्वायर रूट जो है वो रैशनल नंबर नहीं होता है। रूट सिक्स हमारा एक इररेशनल नंबर है। कैसा नंबर है? इररेशनल नंबर। इसका मतलब है कि ये फॉल्स स्टेटमेंट है, जैसे बोला ना। फिर लिखा है justify your answer by proving rationality और इररेशनलिटी, यानी प्रूव भी करो। तो ठीक है, हमें पता लग गया कि इसका ये तो फॉल्स है, मतलब ये पूछा था ना ट्रू है या फॉल्स है, तो आंसर तो फॉल्स हो गया कि भैया हमेशा रैशनल नहीं मिलता है, रैशनल भी रैशनली मिल सकता है और इररेशनली मिल सकता है। लेकिन अब ये प्रूफ करना है, तो प्रूफ तो हम वैसे ही करेंगे जैसे मैंने एक एग्जाम्पल के लिए रूट सिक्स ले लिया कि रूट सिक्स को मैं चेक कर रहे हैं, ठीक है, कि रूट सिक्स एक इररेशनल नंबर है, ये हम प्रूफ करने जा रहे हैं। तो आपको अगर याद हो अपनी एनसीईआरटी में रूट टू एक इररेशनल नंबर है, रूट थ्री एक इररेशनल नंबर है, कैसे प्रूफ करते थे, सेम लॉजिक से करिए। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रूव करने जा रहे हैं कि रूट सिक्स जो है वो एक इररेशनल नंबर है। तो पहले हम लोग कैसे लिखते हैं, let us assume that, let us assume that root six be a rational number, root six be a rational number. तो पहले तो हम रैशनल नंबर एज्यूम कर लेते हैं। रैशनल नंबर एज्यूम करने के बाद हम लोग क्या लिखते हैं, अब जैसे आपने एनसीईआरटी में रूट थ्री और रूट टू के क्वेश्चंस करे ना, बिल्कुल सिमिलर आप वैसे ही ये क्वेश्चंस कर लो। तो ये रूट सिक्स बन जाएगा पी अपॉन क्यू, और ब्रैकेट में आप लिख देना P and Q are coprime number and their HCF equal to one, and their HCF equal to one, ये आ जाएगा, ठीक है, इतना आ गया। अब वही सेम है, फिर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो अगर आपने एनसीईआरटी क्वेश्चन करा होगा, फिर स्क्वायर बोथ साइड कर लेंगे, तो ये आ जाएगा six Q square equal to P square. फिर एक लैंग्वेज लिखोगे क्या, क्योंकि देखो सिक्स जो है वो टू इंटू थ्री है भाई, सिक्स क्या होता है टू इंटू थ्री, तो इसका मतलब पी के अंदर टू इंटू थ्री होगा। तो हम ये कह सकते हैं ना कि जो क्यू स्क्वायर है वो किसको डिवाइड कर रहा है, या मैं कहूँ सिक्स को डिवाइड, मतलब सिक्स जो है, सिक्स जो है वो किसको डिवाइड कर रहा होगा, पी को डिवाइड कर रहा होगा, क्योंकि सिक्स के अंदर टू इंटू थ्री आता है, यानी कि जो पी है, या बोलूं टू एंड थ्री बोलूं या सिक्स बोलूं, two and three divides P square, ठीक है, या मैं बोलूं सिक्स डिवाइड्स पी स्क्वायर, एक ही बात हो जाएगी, क्योंकि सिक्स में प्राइम नंबर आ रहा है। आप डायरेक्ट लिखना चाहो तो डायरेक्ट भी लिख सकते हो कि सिक्स डिवाइड्स पी स्क्वायर, इसका मतलब सिक्स जो है वो किसको डिवाइड कर रहा होगा, पी को, और सिक्स को हम बोल सकते हैं टू इंटू थ्री है, तो टू इंटू थ्री से डिविजिबल होगा, यानी टू से भी डिविजिबल होगा और थ्री से भी डिविजिबल होगा। हम ये भी बोल सकते हैं कि P is divisible by two and three, और टू एंड थ्री मतलब सिक्स हो गया, ठीक है। अब ये आ गया सिक्स से डिवाइड कर रहा पी को, फिर क्या करोगे सेम तरीके से पी जो होगा कहीं ना कहीं वो क्या हो जाएगा, सिक्स का मल्टीपल होगा, जैसे करते सेम तरीके से पी को यहां रख दो तो six Q square equal to six M का होल स्क्वायर, तो ये थर्टी सिक्स एम स्क्वायर आएगा, सिक्स क्यू स्क्वायर ये कट जाएगा सिक्स टाइम, तो क्यू स्क्वायर आ गया सिक्स एम स्क्वायर। तो अब ये सिक्स किसको डिवाइड करेगा, क्यू स्क्वायर को, तो आप लिखोगे सिक्स डिवाइड्स क्यू स्क्वायर, यानी कि सिक्स किसको डिवाइड कर रहा होगा, क्यू को डिवाइड कर रहा होगा। अब आप बताओ सिक्स जो है वो पी को भी डिवाइड कर रहा है और क्यू को भी कर रहा है, since six divides P and Q both, इसका मतलब इस वाली कंडीशन से हम कह सकते हैं कि इनका एचसीएफ कितना होना चाहिए, सिक्स होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर कोई नंबर दोनों को डिवाइड कर रहा है तो वो एचसीएफ होता है, लेकिन हमें पता है कि इनका एचसीएफ कितना है, वन है, को प्राइम नंबर है। But we know that, but we know that P and Q are co prime number, P and Q are co prime number, co prime number मतलब इनका एचसीएफ वन है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कॉन्ट्रडिक्शन है। कॉन्ट्रडिक्शन मतलब मतभेद, मतलब ये चीज और ये चीज आपस में उल्टी हो रही है, ठीक है। तो ये सिक्स आ गया और ये वन है इधर, so there is a contradiction, so there is a contradiction, so and our assumption was wrong. अगर कॉन्ट्रडिक्शन है इसका मतलब हमारी जो एजम्पशन थी कि ये एक रैशनल नंबर है तो वो रॉन्ग है, तो and our assumption was wrong, and our assumption was was wrong. ठीक है, हमारी एजम्पशन कैसी होगी, रॉन्ग हो गई। और अगर हमारी एजम्पशन रॉन्ग है इसका मतलब है कि रूट सिक्स कैसा नंबर हो गया, root six is an irrational number, root six is an irrational number. हमारा ये कैसा नंबर हो गया, इरेशनल नंबर हो गया। I hope आपको ये समझ में आ गया हो कैसे प्रूफ करना था और ट्रू था या फॉल्स था। नोट कर लो इसको, नेक्स्ट करते हैं। अब देखो इसमें पढ़ो क्या लिखा है, Kimaya Hina started walking from a point P. P से किमाया और हीना ट्रेवल करना शुरू कर रहे हैं। P at the same moment in opposite direction on a hundred metre long circular path, यानी कि ये पूरा जो पाथ है उसकी जो लेंथ है वो कितनी है, 800। ठीक है, और किमाया यहां से इस साइड मूव कर रही है और हिना इस साइड मूव कर रही है। ठीक है, Kimaya walk to the club house, Kimaya यहां क्लब हाउस पे जाती है और इसकी स्पीड है 100 मीटर पर मिनट। और हिना जो है वो बैडमिंटन कोर्ट जाती है और उसकी स्पीड है 80 metre per minute. Length of circular park between club house and badminton is 180, ये 180 है। अच्छा, तो एक काम करते हैं, लेट कर लेते हैं कि किमाया से क्लब हाउस की डिस्टेंस एक्स है, ये डिस्टेंस लिए मैंने, और distance between Hina and badminton Y है, ये हमने डिस्टेंस लेट कर ली। ठीक है, लेट क्या कर लिया हमने कि किमाया से क्लब हाउस की डिस्टेंस एक्स और हिना से बैडमिंटन की डिस्टेंस है वाई। अच्छा, अब एक चीज आपको दे रखी है, Hina took one minute more than Kimaya, मतलब टाइम जो है, टाइम जो हिना को लग रहा है किनाया से वो वन मिनट ज्यादा है। तो एक कंडीशन ये बन गई, बताओ सिंपल हो गया ना। हिना को टाइम वन मिनट ज्यादा लगता है किससे, किमाया से। अच्छा, टाइम क्या होता है, बचपन से सीखा है, टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो हिना के लिए मैंने यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस कितनी ली है, वाई, तो वाई अपॉन टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो यहां से यहां तक की स्पीड कितनी है, 80, तो यहां 80 रख दो। टाइम किनाया कितना हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड से, डिस्टेंस मैंने एक्स ली है तो एक्स अपॉन स्पीड कितनी है, 100 प्लस का 1, यही तो आएगा। चेक कर लो इस चीज को। अब इसको कैसे सॉल्व करोगे, अब यहां पे एलसीएम लेके सॉल्व कर लेते हैं, तो y upon eighty equal to, या एक काम करते हैं अभी एक और एक्स वाई में रिलेशन निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे वो मैं बताता हूं। अच्छा, निकालना क्या है हम लोगों को, हमें निकालना है find the time taken by Hina to reach badminton court, यानी आपको फाइनल जो बताना है वो टाइम बताना है हिना का, कि हिना को टाइम कितना लगेगा इधर पहुंचने में। तो यानी आपको निकालना है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, यानी कि y upon 80। इसका मतलब आपको, क्योंकि स्पीड 80 है, y की वैल्यू पता करनी है। इसका मतलब अगर आपने y पता कर लिया तो y को हम यहां पुट कर देंगे, टाइम पता लग जाएगा। तो y कैसे पता करें, देखो टोटल इस सर्कुलर पाथ की जो लेंथ है वो है कितनी, 800। कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है भाई 800 है कहीं, सॉरी 180 है ना। देखो लेंथ बिटवीन, नहीं ये तो 180 है, हाँ ये 800 है। देखो आपको टोटल जो सर्कुलर पाथ है ना उसकी लेंथ है 800। तो टोटल सर्कुलर पाथ जो है वो तीन पार्ट में डिवाइड हो गया। देखो यहां से यहां तक की लेंथ x plus यहां से यहां तक की लेंथ y plus और ये यहां से लेके यहां तक 180, इन तीनों को 8 ऐड करोगे तो क्या ये 800 के बराबर आएगा? बताइए जरा, क्या आपको ये बात समझ में आ गई? मैंने क्या कर रहा हूं, एक्स वाई में रिलेशन निकाल ले रहा हूं एक, ठीक है। तो x plus y plus one eighty, मतलब ये x, ये आपका यहाँ y और ये 180, तीनों का ऐड करें इक्वल टू 800। तो x plus Y के लिए कितनी आ जाएगी, 800 माइनस का 180, तो x plus Y कितना हो गया 0, 10 में 8 गया 2 और सेवन में बन गया 6, 6 ही तो आएगा, 620। तो इसका मतलब है x किसके बराबर होगा, 620 माइनस वाई। मैंने x का कंडीशन निकाल लिया जिसको मैं यहां पुट कर दूंगा क्योंकि मुझे y की जरूरत है, ठीक है। अब पुट करते हैं, चलो तो कितना आएगा देखते हैं। तो y upon eighty equal to x के लिए हमारी 620 माइनस का y अपॉन 100 प्लस का 1। अब एलसीएम ले लो यहाँ पे 100, तो 620 माइनस का y plus का यहाँ पे 100 आ जाएगा y upon eighty. तो y upon eighty is equal to ये 720 माइनस का y upon hundred आएगा। अब कुछ कैंसिल हो रहा है, कैंसिल कर लो, जीरो से जीरो कट गया, ये 2 से कटेगा तो 5 आएगा और ये 4 आएगा। 5 को यहाँ मल्टीप्लाई कर दो, five y equal to four को यहाँ मल्टीप्लाई कर लो तो जीरो, फोर टू जा एट, फोर टू जा एट, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट माइनस का फोर वाई, फोर वाई को इधर लाओ तो five y plus four y equal to two eight eight zero, तो nine y equal to two eight eight zero, तो वाई इक्वल टू कितना आ जाएगा, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन टू जा एटीन, वाई कितना आ गया थ्री ट्वेंटी। अब हमने टाइम देखो ये लिख रखा है, हिना को टाइम कितना लगेगा, वाई अपॉन एट्टी, तो वाई हमारा थ्री ट्वेंटी आया है, ये आपका एट्टी आया है, तो जीरो जीरो कट गया तो आंसर कितना आ जाएगा फोर मिनट। तो इसका आंसर क्या आ गया, फोर मिनट आ गया। समझ में आया? अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे समझ में आ गया, सारे लॉजिक क्लियर, तो वीडियो लाइक कर देना और कमेंट सेक्शन में ना फीडबैक लिखना कि सर मुझे ये अच्छे समझ में आ गया, ठीक है, तो जो भी है आप मुझे बताना। नेक्स्ट देखो, इसमें लिखा है so shown below in a circle of centre O three tangents at A at E और एट सी। यहां पे तीन जगह ये टेंजेंट ड्रॉ की गई है, ए पे, ई पे और सी पे। टेंजेंट इंटरसेक्ट एट बी, और ये टेंजेंट जो है वो बी पे इंटरसेक्ट करती है। Based on the above information check whether the following statement is true और फॉल्स। इसमें भी ट्रू और फॉल्स बताना है। At least one pair of opposite sides A E D B is parallel, यानी कि जो एक, अगर मैं इसको डार्क कर देता हूं, किसकी बात हो रही है इसकी, ये जो एक क्वाड्रिलेटरल आपको दिख रहा है, ये जो आपको एक क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है, बोला गया है कि प्रूफ करो कि इनमें कोई भी एक pair at least parallel side जरूर देगा, ठीक है, एटलीस्ट वन पेयर। आप बताओ, हमने एक चीज पढ़ी है ना, radius, since radius is perpendicular to tangent, ये तो पता ही ना मैं, तो इसका मतलब है ये एंगल 90 होगा और ये भी कैसा होगा 90। तो क्या मैं कह सकता हूं कि angle O A B plus angle O E D equal to 90 plus 90, क्योंकि रेडियस टेंजेंट के साथ परपेंडिकुलर होता है, तो ये 90 और ये 90 है, तो मैंने दोनों को ऐड करा, तो ये O A B plus angle, angle O A B plus angle O E D कितना आ जाएगा, 180 आ जाएगा। आप बताओ, अब मैं आपको बचपन में ले चलता हूँ, बचपन मतलब वही सेवन सिक्स एट से पढ़ने लगते हैं। अगर ये दो लाइन पैरेलल हैं तो आप बोलते हो इसका और इसका सम, अगर ये एक्स है और ये Y, X plus Y equal to 180, तो इसको क्या बोलते हो, को इंटीरियर एंगल। क्या बोलते हो, को इंटीरियर एंगल, समझ रहे हो। तो अगर यहां पे भी इन दोनों का सम अगर 180 आ रहा है, इसका मतलब these are co interior angle, these are co interior angle. अगर ये को इंटीरियर एंगल हैं तो को इंटीरियर एंगल की प्रॉपर्टी तभी लगती है जब लाइंस पैरेलल होती हैं। इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि ए बी जो है वो पैरेलल हो जाएगा ई डी के। इसका मतलब है एक पेयर हमें पैरेलल मिल गया तो ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, क्योंकि ये बताना था कि ये क्या ऐसा ये ट्रू है, तो ये ट्रू है, आया समझ में। तो इस तरीके से ये होगा। अब नेक्स्ट देखो, इसमें तुम्हें ये 20 दे रखा है, इस कोन का वॉल्यूम है 13600। Find the angle, find the angle which the slant height. देखो ये स्लैंट हाइट होती है एल, कुछ मार्क कर लेते हैं ए बी सी। तो हमें एंगल किसके बीच में निकालना है, slant height with the base radius, यानी ये एंगल पता करना है थीटा कितना है, ठीक है, ये हमें पता करना है। तो एक काम करते हैं, वॉल्यूम हमें दे रखा है one three six double zero. क्या होता है volume? One by three pi r square h होता है कि नहीं होता है भाई? कोन का वॉल्यूम तो यही होता है, तो वन बाई थ्री, अच्छा पाई की वैल्यू इसमें थ्री दे दी है, समझ रहे हो, नहीं तो गलती से थ्री पॉइंट वन फोर रख दो, तो भैया पाई थ्री रखो। रेडियस कितना है ट्वेंटी, देखो यहां से यहां तक, तो ट्वेंटी का स्क्वायर यानी ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, एच निकाल लो यहां से, यहां से क्या कर लो, एच फाइंड आउट कर लो। थ्री से थ्री कट गया, दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, तो ये फोर आएगा, तो एच आ जाएगा one three six upon four, तो कितना आ जाएगा ये फोर थ्री जा ट्वेल्व और थ्री फोर जा सिक्सटीन, थर्टी फोर आएगा क्या? पक्का थर्टी फोर आ रहा है। तो अगर एच थर्टी फोर आया तो अगर मुझे ये वाला एंगल पता करना है तो टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो टेन थीटा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो ये सेवनटीन टाइम्स कट रहा है, लेकिन पॉइंट लग जाएगा जीरो है इसलिए, तो टेन थीटा कितना आ गया वन पॉइंट सेवन, और ये बोल रखा है कि वन पॉइंट सेवन के लिए रूट थ्री है, इसका मतलब हमारा टेन थीटा आ गया रूट थ्री के इक्वल। और आप बताओ रूट थ्री वैल्यू टेन में कब होती है, क्या वो टेन सिक्सटी डिग्री पे होता है? तो, तो घुमा रखा है, ऐसा नहीं कि डायरेक्ट बोल दिया वो सब कुछ, दिमाग लगाना पड़ेगा। तो थीटा कितना आ गया सिक्सटी डिग्री, तो इसका आंसर हो गया सिक्सटी डिग्री। क्लियर हो गया? सिंपल था क्वेश्चन, सिंपल था, बताना कैसा था, ठीक है। चलो ये नोट कर लो, नेक्स्ट करते हैं। तो अच्छा दूसरी चीज ये है कि अगर आप क्लास आपका पेपर आ गए होंगे, ठीक है, चल भी रहे होंगे कुछ लोगों के, तो आप अगर चैनल के प्लेलिस्ट में जाओगे ना, प्लेलिस्ट में वहां पे आपको मिलेगा class ten, class ten toppers playlist. क्या मिलेगा? class 10 टॉपर्स प्लेलिस्ट। उसमें जाना, class 10 टॉपर्स प्लेलिस्ट में, उसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, एमसीक्यूज भी मिल जाएंगे, आप जाके वहां से प्रैक्टिस कर लो। पीवाईक्यूज तो लगा ही डालो स्कूल टेस्ट में, आपके अच्छे नंबर आ जाएंगे। पीवाईक्यूज काफी कुछ क्वेश्चन वही आते हैं पेपर में। अब देखो ये इसका और वाला पार्ट है इस वाले क्वेश्चन का, इसमें देखो ये एंगल, ये साइड टू है, ये फोर्टी फाइव है, बोला है find the length of unknown side mark, यानी ये बताना है, ये चलो एक्स मान लेते हैं, ये एक्स निकालना है, मतलब एक्स पता करना है, ठीक है। तो कैसे किया जाए, देखो हमें ये एंगल दे रखा है तो हम इस ट्राइंगल से ही एक्स निकाल सकते हैं। तो इस ट्राइंगल में और इस ट्राइंगल में ऐसी कौन सी साइड है जो कॉमन है, क्या वो ये वाली साइड है? अगर मैं मार्क कर लूं ए बी सी, यानी ए सी जो साइड है क्या वो कॉमन है? तो सबसे पहले हमें ए सी निकाल लेना चाहिए इस वाले ट्राइंगल से। तो इस एंगल के अकॉर्डिंग ये परपेंडिकुलर है, ये हाइपोटेनियस है, क्या है? ये परपेंडिकुलर है और ये हाइपोटेनियस है। तो आप साइन 45 लगा दो, क्या लगा दो? साइन 45। तो साइन 45 क्या आ जाएगा? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, यानी 2 अपॉन ए सी। तो यहां पे अगर हमने साइन 45 अप्लाई करा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो साइन 45 कितना होता है? 1 by root two, two upon A C. तो ए सी कितना आ गया? टू रूट टू आ गया। तो ये वाली साइड हमें मिल गई टू रूट टू। अब इस ट्राइंगल को ना आप अलग बना लो, या आप खुद सोचो, ऐसे सोचा करो, मैं इस तरह ट्राइंगल अलग से बना देता हूं। ये वाला, ये ए एंगल, ये डी यहाँ है 90, ये एक्स है, और ये एंगल 60 है, ये सी है, और हाइपोटेनियस हमने निकाल ली कितनी? Two root two. Angle के सामने वाला तो होता है परपेंडिकुलर, तो ये तो परपेंडिकुलर है। 90 के सामने वाला होता है हाइपोटेनियस, और ये हो गया बेस। तो इस एंगल के अकॉर्डिंग हाइपोटेनियस मुझे पता है, बेस मुझे फाइंड आउट करना है, तो क्या लगाना चाहिए? कॉस लगाना चाहिए, क्योंकि कॉस थीटा यानी कॉस 60 डिग्री क्या होता है? बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस हमें निकालना है एक्स, हाइपोटेनियस हमारा टू रूट टू, और कॉस 60 कितना होता है? वन बाई टू। तो कॉस 60 वन बाई टू, टू से टू कट गया, तो एक्स कितना आ गया? रूट टू आ गया। तो रूट टू इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्या निकालना था मैं? एक्स निकालना था ना, रूट टू आ जाएगा। अब रूट टू की वैल्यू शायद क्वेश्चन में दे रखी थी, आप इतना नोट कर लो क्योंकि हट जाएगा फिर। तो रूट टू है 1.4, तो आप अपना आंसर लिख दोगे 1.4। ठीक है, तो फाइनली ये वाली लेंथ कितनी हो गई? 1.4। अब देखो ये ट्वेंटी फिफ्थ, ट्वेंटी फिफ्थ में ए बी सी डी एक रोम्बस है, ये आप देख पा रहे हो ए बी सी डी, ये एक रोम्बस है, और two arc drawn from point A and C. अब ये आर्क बनाई गई एक इधर ऐसे और एक इधर ऐसे, ठीक है। तो मैं पहले आपको एक ऊपर वाला पार्ट दिखाता हूं ऐसे, अब आपको थोड़ा इजी लगेगा क्वेश्चन, मतलब मैं नीचे वाला नहीं बना रहा हूं, और एक लाइन जो आपको ये दिख रही है ना डॉटेड वाली लाइन, ये ये बनाई है मैंने। तो ए बी और ये डी, जिसमें ये वाली लाइन 3 है, तो जाहिर सी बात है कोई बना भी रखा है ये और ये इक्वल है, ये भी 3 है, और ये एंगल है 60 डिग्री। आपको ये वाला एरिया बताना है, देखो क्या लिखा है, BD is a symmetry. Symmetry मतलब जितना नीचे एरिया होगा उतना ही ऊपर होगा। Find the area of shaded part, यानी ये शेडेड पार्ट का एरिया बताना है। इसका मतलब ये कि अगर आपने ये बता दिया, इसका डबल कर दोगे तो ये ऊपर वाला भी आ जाएगा, टोटल एरिया क्या हो जाएगा डबल। और ध्यान से देखो तो ये कौन सा एरिया है, क्या ये एरिया ऑफ सेगमेंट है, क्या क्या ये एरिया ऑफ सेगमेंट है, यस और नो। और एरिया ऑफ सेगमेंट क्या होता है, एरिया ऑफ सेगमेंट अगर आपने पढ़ा है एनसीईआरटी तो वो होता है area of sector minus area of triangle, yes और नो बताओ, होता है कि नहीं? फिगर देख लो पहले, आप क्वेश्चन को मैं साइड हो जा रहा हूं, आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लो क्या क्या दे रखा है। तो सेक्टर का एरिया क्या होता है? सेक्टर का एरिया मैं इधर लिख देता हूं जो फॉर्मूले हैं, theta upon three sixty into pi r square होता है। तो थीटा कितना है? सिक्सटी है, upon three sixty, pi r square, radius कितना है देखो ये थ्री है, माइनस, अब ये ट्राइंगल कौन सा है? अब देखो याद रखना ट्राइंगल हमेशा इक्विलेटरल बनता है अगर एंगल सिक्सटी है, लेकिन प्रूफ करना है तो कैसे करोगे? इस एंगल को एक्स मान लो, इसको एक्स मान लो, ठीक है। क्यों क्यों एक्स एक्स मान लो? क्योंकि ये दोनों साइड इक्वल है ना। अगर दो साइड दो साइड इक्वल है तो एंगल भी तो इक्वल होंगे। तो x plus x plus sixty equal to one eighty, क्योंकि दो एंगल इक्वल है तो दो, दो साइड इक्वल है, दो एंगल भी इक्वल होंगे। तो two x equal to one eighty minus sixty, तो two x equal to one twenty, तो एक्स कितना आ गया? यानी ये दोनों एंगल भी आ गए सिक्सटी सिक्सटी। अगर तीनों एंगल इक्वल हैं तो that implies it is an equilateral triangle. कैसा ट्राइंगल हो गया? Equilateral triangle. और अगर आपको ना पता हो तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल क्या होता है, हालांकि बचपन से सीखते हैं हम लोग, एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल जो है वो होता है root three by four side square. क्या होता है? Root three by four side square, ठीक है। अब इसको पुट करते हैं तो root three by four side, side कितनी है? थ्री है, क्योंकि equilateral triangle all side equal होती है, थ्री का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा देखो ये one by six pi into nine minus root three, three three जा नाइन अपॉन फोर, तो ये कट रहा है ना, काट लो, थ्री थ्री जा नाइन, टू थ्री जा सिक्स, तो two three pi by two कितना आ जाएगा, three pi upon two minus का nine root three upon four, इतना आ जाएगा। अच्छा, अब इसमें जो आंसर है वो आपका आ गया है, बस आपको क्या करना है, ये हमने एक का निकाला ना, हमें तो पूरा निकालना ही है, तो डबल करना पड़ेगा, तो टोटल एरिया कितना हो जाएगा? फाइनली इधर लिख रहा हूं मैं answer, total area, total area कितना आ जाएगा जो निकालना है हम लोगों को, क्योंकि हमें इधर वाला भी चाहिए, तो डबल कर दो इस वाले का, दोबारा थोड़ी निकालोगे, डबल कर दो, सेम है। तो twice of three pi by two minus nine root three by four, आप ऐसे लिख दो या टू का अंदर मल्टीप्लाई कर दो, टू का अंदर करोगे टू कट जाएगा थ्री पाई, टू टू जब फोर होता तो ये nine root three upon two आ जाएगा, और सेंटीमीटर स्क्वायर में आप आंसर दे देंगे। समझ में आया? तो ये हो गया, समझ में आ गया सबको। तो सिंपल था, एनसीईआरटी बेस्ड था, बस थोड़ा घुमा के दे रखा है इस तरीके से, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मतलब इसका और पार्ट है जो कि लास्ट क्वेश्चन है। Wasim made a model of Pacman after playing a famous video game. बहुत वीडियो गेम खेल रहे हो तुम लोग, हैं। एरिया ऑफ मॉडल है जितना, यानी ये जो मॉडल है इसका एरिया आपको दे दिया है, एक प्रकार से ये सेक्टर दिख रहा है, सेक्टर है ना, उसका एरिया पता है। चलो पहले यहां से कुछ काम कर लेते हैं। आपको जो एरिया दे रखा है 120 पाई, तो एरिया ऑफ सेक्टर होता क्या है, थीटा अपॉन 360। तो ये लिख रहा है एरिया ऑफ मॉडल, तो मॉडल तो हमारे इतना ही है ना, तो मैं ये पता करने की कोशिश कर रहा हूं। तो एरिया होता है theta upon 360 into pi r square. अच्छा कोई बताएगा थीटा कितना लेंगे? कुछ बच्चे जल्दबाजी में एंगल को 60 ले लेंगे, लेकिन ये नहीं पता हमारा मॉडल इस एरिया में है, तो ये एरिया अगर पता है तो हमें ये वाला एंगल चाहिए होगा ना। तो टोटल 360 होता है और ये 60 है, तो ये वाला एंगल कितना होगा 300। तो एंगल 300 रखोगे महाराज, ठीक है, गलती मत कर देना। तो पाई से पाई कट गया, जीरो से जीरो कट गया, एक जीरो से ये जीरो कट गया, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो आर स्क्वायर आ गया four into thirty six. Square root कर दो, फोर का स्क्वायर रूट टू, थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट सिक्स, तो क्या ट्वेल्व सेंटीमीटर आ जाएगा रेडियस। चलो इसका रेडियस तो हमें मिल गया कितना, ट्वेल्व। अब मैं सब हटा दे रहा हूं, ये नोट कर लो इतना। अब हमें इतना मिल गया है कि ये रेडियस ट्वेल्व है, ये रेडियस ट्वेल्व है और ये वाला एंगल थ्री हंड्रेड है। चलो अब बोला है क्वेश्चन में, Wasim wants to decorate the model by attaching the coloured ribbon to the entire boundary, यानी वो बाउंड्री में ना, इसमें इसमें मतलब कुछ सजाना चाह रहा है ना, ये इधर इधर बाउंड्री में, ठीक है। तो what is the minimum length of ribbon required. अब बाउंड्री में सजाना चाहता है तो क्या होगा, पेरीमीटर होगा ना, तो पेरीमीटर इसका क्या बनेगा, पेरीमीटर यानी ये निकालना है हम लोगों को इसमें, तो पेरीमीटर क्या हो जाएगा, यहां से लेके अगर मैं इसको मार्क कर लूं, ए से लेके पूरा यहां तक बी और ये ओ है, पूरा निकालना ये, तो ये तो एक आर्क होगी ना, यहां से लेके ये ऐसे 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 इधर तक, तो ये एक लेंथ ऑफ आर्क हो गई। क्या हो जाएगी, length of arc, length of arc हो गया। और प्लस देखो यहां से यहां तक इसको बोल रहे हैं हम लोग लेंथ ऑफ आर्क, ये और ये दोनों रेडियस हैं, तो ये आर और ये आर प्लस का टू are होगा। अब लेंथ ऑफ आर्क का भी एक फॉर्मूला होता है, theta upon three sixty into two pi r plus का टू are. तो थीटा कितना है, थीटा ये वाला लेंगे थ्री सिक्सटी, थ्री हंड्रेड वाला, three hundred upon three sixty into two pi r plus का टू are. अब काटो, जीरो से जीरो कट गया, ठीक है, और ये एटीन से ये कट गया, नाइन फिफ्टीन, थ्री थ्री जा नाइन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो फिर कितना हो गया, फाइव फाइव बचा पाई, रेडियस कितना था ट्वेल्व था, upon three plus two into radius twelve, three four जा ट्वेल्व, तो ये ट्वेंटी पाई प्लस का ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। पाई की वैल्यू भी आप रख सकते हो, लेकिन बुक जो प्रैक्टिस पेपर सीबीएसई ने लॉन्च किया वो इसी फॉर्म में दे रखा है, तो आपको ऐसे ही छोड़ देना है। समझ में आ गया? तो फाइनली ये क्वेश्चन था हमारा सेक्शन बी का। तो I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए हो। अगर समझ में आए तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर, तब तक अपना ख्याल रखो, पढ़ाई करते रहो। लास्ट में एक ही बात बोलूंगा कि आप सभी सफल हो। धन्यवाद।